चार धाम जाने वाले यात्रियों के लिए बनाए गया कॉल सेंटर अब एक कॉल पर दूर होगी रेज़्टेशन संबंधित परिशानी किदाना धाम के लिए हेलिकॉप्टर सेवा के बोकिंग शुरू पहले ही देन 30 अप्रेल तक के बोकिंग हुवे फुल महाकाल मंदिर में शिग्र दर्शनम व्यवस्था में बदलाव 250 रुपे वाली ओफ्लाइन रसीध हुई बंद और काशी विश्वनात और महाकाल कॉरिडोर की तरज पर अब गुजरात के द्वारका में भी बनेगा कॉरिडोर इस साल जन्माश्टमी के दिन से शुरू हो सकता है काम चारधम यात्रा पर जाने वाले यात्रियों के लिए एक कॉल सेंटर के स्थापना की गई है जहां एक कॉल पर यात्रा पर जाने वाले यात्री साहता ले सकेंगे ये खास तोर से उन यात्रियों के लिए काफी मददगार साभित होगा जिन्होंने अपने होटल के बुकिंग करवा रखी है लेकिन उन्हें वेब पॉर्टल ये मुवाइल आपके माध्यम से पंजी करण नहीं मिल पा रहा है वो एक फोन कर अपना पंजी करण करवा सकते हैं उत्राखंड विकास परिशत के तरफ से इस बात के जानकारे दी गई है ये कॉल सेंटर पंद्रा लाइन वाला है जिससे देहरादू निस्तित मुख्याले से संचालित किया जा रहा है केदारना धाम के लिए हेलिकॉप्टर सेवा के बुकिंग शुरू हो गई है पहली बार IRCTC वेबसाइट के माध्यम से यात्री केदारना धाम के लिए हेलिकॉप्टर सेवा के बुकिंग कर सकते हैं इसमें एक बड़ा अपडेट ये है कि हेली सेवा के बुकिंग खुलते ही पहले ही दिन 30 अप्रेल तक के सारी बुकिंग फुल हो चुकी है। 30 अप्रेल के बाद के बुकिंग के लिए अभी स्लोट का समय तैन नहीं किया गया है। के दाना धाम के लिए गुप्तकाशी, सिर्सी, फाटा हेली पैट से 25 अप्रेल से हेली सेवा का संचालन शुरू होगा। इसमें 9 हेली कमपनियों के माध्यम से सेवा संचालित की जाएगी। मधिपरदेश के उज्जयन मिस्थित बाबा महकाल मंदिर में शिग्र दर्शनम व्यवस्था में एक बड़ा बदला हुआ है। मिली जानकारी के मुताबिक अब 250 रुपे वाली ओफलाइन रसीद बंद कर दी गई है। शद्धालों को ये रसीद ऑनलाइन माध्यम से लेना होगा। अचानक हुए इस बदलाव से शद्धालों को काफी परिशानी हो रही है। आपको बता दें कि पिछले कुछ दिनों में यहां सिग्र दर्शनम व्यवस्था में दो बड़े बदलाव किये गए हैं। इससे पहले शिग्र दर्शनम के प्रवेश द्वार की सड़क को बंद कर दी गई थी। अब चारधा मंदिर की तरब से सविश्र धालों को प्रवेश दिया जा रहा है। काशिव विश्रमात, महाकालोक और मतुरा कॉरिडोर के बाद अब गुजरात के द्वारका में देभूमी कॉरिडोर बनाने की तयारी चल रही है। केंदर सरकार इसे पश्चिम भारत का सबसे बड़ा आध्यात्मिक केंदर बनाय जाने की योजना तयार कर रही है। शुरू हो जाएगा। आयुध्या में बन रहें राम मंदिर को भवता देने के लिए परिसर में गणेश, हनुमान, सुर्य, माभवानी और महादेव के पंचदे मंदिर के साथ-साथ श्री राम के वनवास काल की चर्चित विभूतियों, जटायू, माता शबरी, निशाद राज को भी स्थान दिया जाएगा। राम नवमी के अफसर पर राम लला के प्रतिमा पर सुरी की किरणे सीधी पहुँचे, इसके लिए अंतरिक्ष विभाग और अने संस्थाओं के वैज्यानिकों के साथ काम किया जा रहा है और इसके अनुरूप ये भी तई किया जा रहा है कि मूर्ति के उचाई क्या होगी फिलाल पंचदेव मंदिर की नीव पढ़ चुकी है, इसे पहले चरण में ही बनाय जाएगा ताकि श्रधालू भगवान राम की पूजा करने के बाद पंचदेवों का दर्शन एवं परिक्रमा करके विधिवत रूप से अपनी पूजा पूरी कर सकें वरिंदावन में ठाकुरबा के बिहारी मंदिर में आने वाले समय में दर्शन के लिए श्रधालों को ओनलाइन रेजिट्रेशन करवाना पड़ सकता है, इसके लिए मंदिर प्रशासन मसोधा तयार कर रहा है मिली जानकारी के मुताबिक ऐसा मंदिर में लगातार बढ़ती भीड की वज़ा से किया जा रहा है, कलियों से लेकर मंदिर प्रांगण में भीड का दबाव बना रहता है शनिवार, रविवार और तयवहार के बाद अब हर दिन मंदिर में भक्तों की भारी भीड हो रही है, जिसके चलते मंदिर की व्यवस्थाएं बिगड रही है इस दर्शन व्यवस्था को लागू करने के लिए सिवायतों ने भी अपनी मंजोरी दे दी है झाल, फजब है